पहुंच चुके हम ऑपरेटिंग सिस्टम के लेक्चर नंबर फाइव पे और लेक्चर नंबर फाइव के इनसाइड हम समझ रहे होंगे यहाँ पे taskbar को कि taskbar कैसे काम करता है और इसके इनसाइड ढेर सारे ऑप्शंस होते हैं, स्टेप बाय स्टेप ये सारी चीज़ें हम कवर कर रहे होंगे। फिलहाल यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन हमें बताया जा रहा है task manager. अब अपने टास्क को कैसे मैनेज कर सकते हो, जितने भी टास्क हुए उसमें से कोई भी टास्क अगर हैंग हो जाता है या कंप्यूटर हैंग हो जाता है तब हेल्प करता है आपका task manager. तो task manager को आप कैसे यूज़ कर सकते हो और आप अपने desktop को भी यहाँ पे, तो इस ऑप्शन के थ्रू आप अपने desktop को भी इवन डिसेबल कर सकते हो। तो अगर आप पूरा desktop डिसेबल करना चाहते हो खुद का या किसी का, तो ये भी हम यहाँ पे सीख रहे होंगे। तो मैं यहाँ पे आ चुका हूँ desktop के ऊपर और ये मैं यहाँ पे विंडो 11 यूज़ कर रहा हूँ। तो ये जो खाली एरियाज आपको दिख रहे होते हैं ये टोटल taskbar है, इवन ये पूरा taskbar है और इसके इनसाइड खाली एरिया पे आपको राइट क्लिक करना होता है। तो जैसे मैं राइट क्लिक करूँगा तो मुझे यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहे होंगे। बाकी विंडोज़ अगर आप यूज़ करते हो तो उन विंडोज़ के इनसाइड जो taskbar होता है उस पर राइट क्लिक करोगे तो वहाँ पे ऑप्शन आपको ज़्यादा दिखते हैं। जैसे toolbars आपको दिख रहा है, आप क्लिक करने से address बार को इनेबल कर सकते हो, यहाँ पे टाइप करने से चीज़ें search आउट कर सकते हो। हम यहाँ पे वापस इसे डिसेबल कर सकते हैं सेम जगह से। बाकी आप चाहते हो मुझे ऑनलाइन के कुछ links यहाँ पे लगाने हैं, किसी वेबसाइट को आप बार बार विजिट करते हो उनके links आप इसके थ्रू यहाँ पे लगा सकते हो, पिन कर सकते हो। फिलहाल हम यहाँ पे इसे भी डिसेबल कर लेते हैं। नेक्स्ट, अगर desktop को भी आप taskbar के थ्रू यहाँ पे पिन करना चाहते हो तो यहाँ पे राइट क्लिक कर ले, toolbars पे क्लिक कर ले और desktop पे क्लिक कर ले। आपको यहाँ पे छोटा सा desktop दिख रहा होगा, आप इस पे क्लिक करोगे इसके इनसाइड जितने भी ऑप्शन होंगे, जैसे कि यहाँ पे आ रहा है दिस पीसी, फिर हम इस पे क्लिक करके इसके इनसाइड जा रहे होंगे desktop, फिर desktop पे क्लिक करके आप इस तरह आगे स्टेप्स मजीद स्टेप्स फॉलो कर सकते हो और मजीद इनसाइड आप जा सकते हो। तो इस तरह आपने एक छोटा सा यहाँ पे desktop बना लिया और desktop यहाँ पे पिन कर लिया। आप राइट क्लिक करके इस desktop को डिसेबल करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। नेक्स्ट और लास्ट ऑप्शन यहाँ पे आ रहा होगा न्यू टूल बार। अब न्यू टूल बार के थ्रू आप किसी भी फोल्डर को यहाँ पे पिन कर सकते हो। मान लिया आप अपना नाम यहाँ पे दिखाना चाहते हो taskbar के ऊपर, तो वो फोल्डर आप यहाँ पे बना लें। जैसे तो मैं यहाँ पे दिस पीसी डाउनलोड्स के इनसाइड यहाँ पे कोई भी एक फोल्डर बना लेता हूँ और इसे नाम कुछ भी दे दो, जैसे मैं अपना नाम यहाँ पे दे देता हूँ इसे, और ये फोल्डर मुझे यहाँ पे पिन करना है। तो ये फोल्डर यहाँ पे पिन करने के लिए फोल्डर सेलेक्ट कर लो और सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक कर लो, तो यहाँ पे ये फोल्डर पिन हो जाएगा। आप राइट क्लिक करके ऊपर ऑप्शन होगा ओपन फोल्डर, तो इस फोल्डर को आप ओपन भी कर सकते हो। तो यहाँ पे ये सेम फोल्डर ओपन हो जाएगा, ऊपर आपको यहाँ पे टाइटल दिख रहा होगा। फिलहाल मैं यहाँ से इसे क्लोज करता हूँ। ये फोल्डर अगर मुझे नहीं चाहिए होगा तो राइट क्लिक करेंगे, जहाँ से इनेबल किया है वहीं से हम इसे डिसेबल कर सकते हैं। राइट क्लिक करोगे वापस तो आपके सामने यहाँ पे search बार के ऑप्शन, ये साइड पे जो search बार आपको दिख रहा है ये नहीं चाहिए तो आप हिडन पे क्लिक कर लो, search बार यहाँ से गायब हो जाएगा। बाकी आप राइट क्लिक करके यहाँ पे मजीद ऑप्शन चेकआउट कर लो, जैसे search, शो search आइकन, तो आप इस पे क्लिक करोगे तो सिर्फ आपको यहाँ पे search का आइकन दिख रहा होगा। यहाँ पे क्लिक करने से आप इन्हें वापस डिसेबल कर सकते हो या तो जो भी चीजें आपको चाहिए होंगे इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। राइट क्लिक करने से आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा न्यूज़ एंड इंटरनेट, तो न्यूज़ पढ़ने आपको या इंटरनेट के हवाले से इंफॉर्मेशन लेना है तो आप यहाँ पे चेक लगा लें।
चेक लगाने के बाद ये ऑप्शन आ रहा होगा, इंटरनेट के साथ लिंक होगा, तो आप इस पर क्लिक करके अपने न्यूज़ वगैरह यहाँ पे इस विंडो की साइड आराम से पढ़ सकते हो। फिलहाल हम यहाँ पे वापस राइट क्लिक करके इसे डिसेबल कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करके आप इसे डिसेबल कर सकते हो। अब अपने कंप्यूटर को वॉइस से कंट्रोल करना चाहते हो तो यहाँ पे Cortana ऑप्शन आपके पास आ रहा होगा, शो Cortana बटन, तो आप इस पर क्लिक कर ले तो यहाँ पे Cortana आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद Cortana यहाँ पे इनेबल हो जाएगा, ये आपको सुनने लगेगा, जो भी कहोगे आप इसे ये उसके अकॉर्डिंग सर्चिंग वगैरह कर रहा होता है। फिलहाल इसके लिए भी जाहिर बात है एक अकाउंट की जरूरत होगी और इंटरनेट की जरूरत होगी, तो इंटरनेट कनेक्ट कर लो, अकाउंट बना लो। जब आप इसे इनेबल करोगे तो ये आपको सुन रहा होता है, आपके वॉइस के बेस पे ये एक्शन ले रहा होता है। हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और बाकी भी यहाँ पे मजीद ऑप्शन आ रहा है, जैसे कि show task view button. तो task view button के थ्रू आप टास्क दे सकते हो, आपने कितनी चीजें इनेबल किए हैं, तो इस पर क्लिक करके आपको इवन आपकी हिस्ट्री भी दिखाई जाती है कि लास्ट टाइम आपने किन चीज़ों को ओपन किया था, अब वो हटाना चाहते हो तो यहाँ से डिसेबल कर सकते हो वगैरह। फिलहाल हम यहाँ पे वापस इसे हटा लेते हैं, ये चीज़ मुझे नहीं चाहिए होगी, तो हम यहाँ पे राइट क्लिक कर सकते हैं और ये ऑप्शन अनचेक कर सकते हैं, तो वो ऑप्शन वापस वहाँ से गायब हो जाएगा। हम अनचेक करते हैं यहाँ पे show task view button. तो हम यहाँ पे आगे जा सकते हैं show people on the taskbar. तो अगर कॉन्टैक्ट नंबर आपके पास होंगे तो उन कॉन्टैक्ट नंबर को आप पिन कर सकते हो या कॉन्टैक्ट नंबर को यहाँ पे दिखा सकते हो taskbar के ऊपर। Show Windows ink workspace button, तो आप अगर ये चेक लगाओगे तो आपको यहाँ पे इंक पेन मिलेगा। इंक पेन कब काम करेगा, जब आपके पास टच पैड होगा। तो टच पैड या तो आपको व्हाइट बोर्ड वगैरह यूज़ करना है तो आप इस पर क्लिक कर ले, ये आपको ऑप्शन दे रहा होता है कि आपको फुल स्क्रीन स्निप करना है, स्क्रीनशॉट वगैरह लेना है या तो व्हाइट बोर्ड चाहिए, तो आप यहाँ से इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो। इसके लिए भी एक दफ़ा इंटरनेट कनेक्ट कर लो ताकि ये व्हाइट बोर्ड को डाउनलोड कर ले। और नेक्स्ट और लास्ट ऑप्शन यहाँ पे आ रहा होगा शो टच कीबोर्ड बटन्स। और टच कीबोर्ड आपको चाहिए, जैसे कि आपके कीबोर्ड का या जो भी फिजिकल कीबोर्ड आपके पास मौजूद है उसका कोई भी की खराब हो जाती है, तब यहाँ से ये कीबोर्ड इनेबल कर सकते हो। क्लिक कर लो तो आपके सामने यहाँ पे कीबोर्ड आ जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लो और इस कीबोर्ड की यहाँ पे सेटिंग्स वगैरह भी आपको मिल रहा होता है, क्लिपबोर्ड भी मिल रहा होता है, वॉइस टाइपिंग भी मिल रहा होता है और नीचे मजीद ऑप्शन इमोजीज वगैरह चाहिए, यहाँ पे क्लिक करके आप मजीद इसके सेटअप कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करके अपने कीबोर्ड को दो हिस्सों में डिवाइड कर सकता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके आप इवन कीबोर्ड को अनडॉक कर सकते हो। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये अनडॉक हो जाएगा। इसे आप मूव कर सकते हो अपने हिसाब से जहाँ पे भी रखना चाहो। फिलहाल हम यहाँ पे क्लिक करके इसे वापस अटैच करते हैं, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन चूज कर सकते हो। तो आप यहाँ पे इवन कीबोर्ड के सेटिंग्स भी कर सकते हो, आप क्लिक कर लो तो कीबोर्ड के सेटिंग्स आ जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे कीबोर्ड के इनसाइड जो जो चीजें चाहते हो उनको इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। बाकी कुछ देर में हम ये वापस समझ रहे होंगे विंडो 11 के इनसाइड। तो कीबोर्ड को इनेबल करने के लिए एक तरीका ये होता है कि आप यहाँ पे चेक लगा ले, कीबोर्ड इनेबल हो जाएगा। चेक हटाओगे तो कीबोर्ड डिसेबल हो जाएगा। यहाँ पे कीबोर्ड दिख रहा था लास्ट टाइम, अभी डिसेबल हो गया क्योंकि मैंने यहाँ से चेक हटाया। मैं यहाँ पे स्टार्ट बटन पे क्लिक कर सकता हूँ। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे ऑन स्क्रीन कीबोर्ड search कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे O N O N search करेंगे तो ऑन स्क्रीन कीबोर्ड आ जाएगा। आप इस पर क्लिक कर ले। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक दफा फिर कीबोर्ड आ जाएगा और इस कीबोर्ड के इनसाइड ऑप्शंस देखोगे तो इसमें काफी ज्यादा ऑप्शंस और काफी ज्यादा कीज आपको मिल जाते हैं। बिल्कुल ये मैच होता है आपके फिजिकल कीबोर्ड के साथ। तो आपको ये कीबोर्ड चाहिए तो ऑन स्क्रीन कीबोर्ड search कर लो, ऊपर आ रहा होगा। और विंडो प्लस आर की प्रेस करके आप इसकी इनसाइड भी इवन search कर सकते हो इसके स्टार्ट के लेटर्स, जैसे कि ओ एस के इसके स्टार्ट के लेटर्स है, तो स्टार्ट के लेटर्स आप यहाँ पे search कर लो, ओ एस के एंटर करोगे तो ये कीबोर्ड एक दफ़ा फिर ओपन हो जाएगा। तो हम यहाँ पे इसे क्लोज करते हैं, ओके पे क्लिक करेंगे। मैंने search किया O S K, run command window plus R के थ्रू ओपन होता है और उसके इनसाइड ओ एस के search कर लो, ओके पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये कीबोर्ड एक दफ़ा फिर आ जाएगा। तो इस तरह आप कीबोर्ड को इनेबल कर सकते हो, चाहे आपको यहाँ पे टच कीबोर्ड चाहिए जिसमें कीज़ कम होते हैं, चाहे आपको वो वाला कीबोर्ड चाहिए जो फिजिकल कीबोर्ड के साथ मैचिंग है और उसमें कीज़ और ऑप्शन ज़्यादा होते हैं। बाकी यहाँ पे मजीद तीन ऑप्शन आ रहे हैं, ये तीन ऑप्शन विंडोज़ के लिए है। विंडोज़ इस वक्त हमारे स्क्रीन के ऊपर कोई नहीं है, इसीलिए वो तीन ऑप्शन डिसेबल है। तो मान लें मैं यहाँ पे इस विंडो को इनेबल कर लेता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके ब्राउजर की विंडो को इनेबल कर लेता हूँ, तो इस वक्त मेरे पास यहाँ पे दो विंडोज़ ओपन हो जाएंगे। अब इन विंडोज़ को आप मैनेज करना चाहते हो तो यहाँ पे राइट क्लिक कर लो और cascade विंडोज़ आप इस पर क्लिक करोगे तो ये विंडोज़ एक दूसरे के पीछे और बिहाइंड आ जाएंगे। राइट क्लिक कर लो, नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा होगा show windows stack, मतलब ऊपर नीचे सेट करना, तो एक विंडो ऊपर चली जाएगी, एक विंडो नीचे चली जाएगी। आप यहाँ से इन विंडो को इस तरह पकड़ के इसका जो विड्थ है वो बढ़ा सकते हो अपने हिसाब से। बाकी हम यहाँ पे वापस राइट क्लिक करेंगे, एक और ऑप्शन और होगा show windows side by side, आप इस पर क्लिक कर लो तो विंडोज साइड बाय साइड हो जाएंगे। फिलहाल ये काम नहीं कर रहा, ये विंडो के कुछ बग्स होंगे। हम अगर फिर भी विंडोज को साइड बाय साइड करना चाहें तो हम कर सकते हैं, पर कैसे? तो एक विंडो आप सेलेक्ट कर लो, जैसे मैंने ये विंडो यहाँ पे सेलेक्ट कर ली और यहाँ पे search कर लो वो सेम कीबोर्ड, और वो कीबोर्ड कौन सा था, ऑन स्क्रीन कीबोर्ड। तो मैं विंडो प्लस आर की प्रेस करता हूँ, ओ एस के search करूंगा, एंटर करूंगा तो ये कीबोर्ड आ जाएगा। इसके इनसाइड मैं यहाँ पे ये शॉर्टकट की यूज़ कर सकता हूँ, विंडो की होल्ड करके रखो और आप यहाँ पे लेफ्ट एरो और राइट एरो यूज़ करके एक विंडो को लेफ्ट पे सेट कर सकते हो, दूसरे को राइट पे। तो मान लें मैं इस विंडो पे क्लिक करूंगा, विंडो की मैंने होल्ड करके रखा है, लेफ्ट एरो प्रेस करूंगा, ये लेफ्ट पे सेट हो जाएगा। बाकी ये मुझे खुद बता रहा है कि आपको राइट पे कौन सी विंडो सेट करना है, तो आप उनमें से कोई विंडो चूज कर लो जो भी ओपन विंडोज होंगे। फिलहाल मैं यहाँ पे इस वाले विंडो पे क्लिक करूंगा और इस विंडो को राइट पे सेट करना चाहता हूँ, तो विंडो की पकड़ के रखो, राइट एरो प्रेस कर लो तो ये राइट पे सेट हो जाएगा। बाकी आप यहाँ पे विंडो प्लस अप एरो के थ्रू इसे फुल स्क्रीन कर सकते हो, विंडो प्लस डाउन एरो के थ्रू इसे वापस रिस्टोर डाउन भी कर सकते हो। तो अगर हम यहाँ पे विंडो की पकड़ के रखें डाउन एरो तो ये रिस्टोर डाउन हो जाएगा। वापस इसे राइट पे सेट कर रहा है तो विंडो प्लस राइट एरो ये वापस राइट पे चला जाएगा। अगर आप बार बार यहाँ पे विंडो के साथ डाउन एरो प्रेस करोगे तो एक दफ़ा ये रिस्टोर डाउन हो जाएगा, दूसरी दफ़ा ये मिनिमाइज हो जाएगा। जैसे आप यहाँ से मिनिमाइज करते हो सेम आप कीबोर्ड के थ्रू कर सकते हो। अच्छा, नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे show the desktop. तो अगर आप मल्टीपल विंडोज, अ, ओपन करते हो और आपको एकदम से desktop पे जंप करना हो तो ये ऑप्शन होगा show the desktop, click करोगे तो ये desktop के ऊपर आपको जंप करवा देगा। तो आप वापस यहाँ पे राइट क्लिक करके शो ओपन विंडोज, जो विंडो लास्ट टाइम ओपन था वही वापस आपको ओपन करना है। desktop आप देख चुके हो तो आप इस पर क्लिक करोगे ये आपको वापस वही सेम विंडो दे देगा जो इसने मिनिमाइज किया था। task manager, तो आप इस पर क्लिक कर ले। task manager के इनसाइड आपको कुछ चीज़ें मिलते हैं। तो पहले तो इसके नाम से पता चल रहा है task manager, टास्क को मैनेज करना, और टास्क बार जहाँ पे आपके टास्क रहेंगे, आप जितने भी चीज़ें ओपन करते हो वो सारे टास्क बार के ऊपर होंगे। तो ये सारे टैब्स होते हैं, इनमें से जो भी हमारे काम की चीज़ें होंगी वो मैं आपको यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ। प्रोसेस, प्रोसेस मीन्स जो चीज़ें आपकी इस वक्त इनेबल है, जो रनिंग में है, जैसे आपको desktop मिल रहा है, desktop पे बैकग्राउंड इमेज लगा हुआ है, आइकन्स मिल रहे हैं वगैरह, तो उन सभी चीज़ों की यहाँ पे फाइल्स रनिंग में। पर यहाँ पे वो चीज़ें डिसेबल कर लो जो आपको पता है, जो आपने खुद रन किए। बाकी अगर ऑपरेटिंग सिस्टम खुद से कुछ चीज़ें रन कर रहा है तो इसका मतलब उसके बेस पे आपको कुछ फीचर्स मिल रहे हैं। बाकी आप उसे अगर डिसेबल करते हो तो ज़ाहिर बात है वो फीचर्स या वो चीज़ें जो होंगी उससे आप हाथ धो बैठोगे। तो फिलहाल यहाँ पे ये चार चीज़ें मैं इस वक्त रन कर चुका हूँ। इनमें से जो भी चीज़ें अगर हैंग हो जाते तभी आपका हेल्प कर रहा होता है task manager. आप क्लिक कर लो, ये चीज़ें मुझे नहीं चाहिए, Cortana मुझे नहीं चाहिए, तो हम यहाँ पे इन टास्क पे क्लिक करेंगे, इसे यहाँ से ख़त्म कर सकते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पे फ्रंट पे ये विंडो आ रही है, एक मिनिमाइज़ करना होता है, आप यहाँ से मिनिमाइज़ कर सकते हो। दूसरा इसे डिसेबल करना है, तो मान लें आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो, ज़्यादा काम करने की वजह से रैम फुल हो गया और या तो सीपीयू फुल हो गया और आपका ये वाली जो विंडो है वो हैंग हो चुका है, आप इसे मिनिमाइज़ या तो फिर क्लोज करना चाहते हो वो हो नहीं पा रहा, तो आप यहाँ पे task manager पे आके यहाँ पे उस वाले विंडो को या उस वाले सॉफ्टवेयर को सिलेक्ट कर लो, इन टास्क या तो फिर राइट क्लिक करके आपके सामने इन टास्क आ रहा होगा, आप इस पर क्लिक कर ले, वो विंडो ये क्लोज कर लेता है। अगर आपका पूरा कंप्यूटर हैंग हो जाता है, इवन यहाँ पे कुछ भी काम नहीं कर रहा, इवन task manager को भी आप यहाँ से इनेबल नहीं कर पा रहे, आप राइट क्लिक करते हो task manager पे क्लिक करने की कोशिश करते हो वो इनेबल नहीं हो पा रहा, तो task manager के लिए कुछ शॉर्टकट कीज मैं बताता चलूँ। आप ये दोनों कीज इस तरह होल्ड करके रखो और इसके बाद डिलीट की प्रेस कर लो। डिलीट की होती है, आप ये प्रेस कर लो तो आपके सामने task manager इनेबल और ओपन होके आ जाएगा। मैं यहाँ पे कंट्रोल ऑल्ट और डिलीट की प्रेस करूंगा तो यहाँ पे देखोगे मेरे सामने task manager ओपन होके आ चुका है। तो मैं इस पर क्लिक करके task manager को एक दफ़ा फिर यहाँ से ओपन कर सकता हूँ, तो ये विंडो 11 का task manager मेरे सामने आ जाएगा। तो आपके सामने यहाँ पे ये task manager आ जाएगा और इसके इनसाइड सबसे पहला प्रोसेसेस था, जो भी चीज़ें आप रन कर रहे हो वो सारे आपको दिख जाएंगे। जो भी चीज़ें आपको डिसेबल करना है क्लिक कर लो, इन टास्क पे क्लिक करोगे ये एंड हो जाएगा। परफॉर्मेंस पे मैं क्लिक करूंगा तो इसके इनसाइड आपके कंप्यूटर के जितने भी स्पेसिफिकेशन है वो आपको बताया जाता। सीपीयू कौन सी है वो आपको बताया जा रहा। कोर आई सेवन नाइन जनरेशन यहाँ पे सीपीयू लगी है। मेमोरी कितना है इसमें, मेरे पास यहाँ पे कंप्यूटर के इनसाइड चौंसठ जीबी का मेमोरी लगा है, मतलब रैम लगा है। बाकी आपको यहाँ पे हार्ड डिस्क बताया जा रहा है कि आपके कंप्यूटर के इनसाइड हार्ड डिस्क लगे या एसएसडी लगे। तो मैंने एक हार्ड डिस्क लगाया है जिससे ये दोनों ड्राइव निकल के आ रहे हैं और एक मैंने एसएसडी लगाया है जिससे ये दोनों ड्राइव निकल के आ रहे हैं। बाकी जीपीयू आपने कौन सा लगाया और कितने जीबी का लगाया है वो भी आपको यहाँ पे नीचे पता चल रहा होता है। और नेक्स्ट और लास्ट जीपीयू वन पे क्लिक करोगे तो ये हमारा रियल जीपीयू होती है। ये वाला जो जीपीयू है ये रैम से जगह ले रहा है और रैम के इनसाइड ये एक्सटेंड हो रहा है। बाकी आप इस पे क्लिक करोगे ये आपको बता रहा होता है कि इस वक्त आपका जो टोटल जीपीयू है या ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट है, जो ग्राफिक कार्ड है वो चार जीबी है और इसमें आप कितने परसेंट इसे यूज कर रहे हो इस वक्त। बाकी रैम से भी यहाँ पे अगर ये कम पड़ती है तो ये रैम से भी कुछ जीपीयू शेयर कर लेता है और उठा लेता है। तो ये थे टोटल स्पेसिफिकेशन आपके कंप्यूटर के हवाले से। तो अब बाकी चीज़ें भी ऐप की हिस्ट्री चेक करनी है, कौन सा ऐप कब यूज़ हुआ है वगैरह, कितना जगह ले रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपको बताया जा रहा है। स्टार्टअप स्टार्ट करने पे कौन सी चीज़ें रन होंगे वो आपको बताया जा रहा।
यूज़र के अकाउंट्स बताए जा रहे हैं और नेक्स्ट डिटेल्स आपको मजीद यहाँ पे चीज़ों का दिया जा रहा और सर्विसेज भी आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपको कौन से कौन से सर्विसेज ऑपरेटिंग सिस्टम की तरफ से मिल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से चेकआउट कर ले, पर फिलहाल यहाँ पे एक छोटा सा टिप देता चलो। प्रोसेसेस पे आप क्लिक करोगे, आपका जो यहाँ पे इस वक्त जो विंडो चल रही है वो विंडो एक्सप्लोरर कहलाता है। क्या कहलाता है? विंडो एक्सप्लोरर कहलाता है। तो हम विंडो एक्सप्लोरर को अगर डिसेबल करेंगे तो मेरा पूरा desktop डिसेबल हो जाएगा। एक दफ़ा चेकआउट करते हैं, यहाँ पे desktop मेरा ये रहा। तो अगर हम यहाँ पे task manager की तरफ चले जाते हैं और यहाँ पे प्रोसेसेस पे क्लिक करेंगे, विंडो एक्सप्लोरर पे मैं राइट क्लिक करूंगा, फिलहाल मैं इन टास्क पे क्लिक करूंगा। इसका नाम यहाँ पे याद रख लो, विंडोज एक्सप्लोरर। हम इस पे राइट क्लिक करेंगे, इन टास्क पे क्लिक करेंगे, desktop सारा डिसेबल हो चुका है, कुछ भी काम नहीं करेगा, ना ही आपका राइट क्लिक काम करेगा वगैरह। तो अगर हम यहाँ पे इसे भी क्लोज कर ले तो फिर वापस ये स्क्रीन वगैरह कैसे लाया जाएगा। तो लास्ट टाइम हमने शॉर्टकट की पढ़ा था, कंट्रोल ऑल्ट डिलीट की प्रेस कर लो, task manager आ जाएगा, क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद ये स्क्रीन आ जाएगा, इसमें run new task, run new task पे हम क्लिक कर रहे होंगे। पर अगर आपको रन न्यू टास्क यहाँ पे नहीं मिल रहा तो ऊपर यहाँ पे आपको एक टैब मिलेगा फाइल के नाम से, फाइल के नाम से आपको एक टैब मिलेगा, आप उस पर क्लिक कर लो और इसके इनसाइड ये ऑप्शन ढूंढो रन न्यू टास्क या रन टास्क। अब जैसे ही आपने न्यू टास्क पे क्लिक कर लिया, क्लिक करने के बाद आप ये search कर लो उसके inside explorer dot E X E और ओके पे क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद ये जो desktop होगा, जितने भी चीज़ें आपने रन किए थे वो सारी चीज़ें आपके सामने एक दफ़ा फिर आ जाएंगे। अगर नहीं आ रहा तो एक दफ़ा अपने कंप्यूटर को रिस्टार्ट कर लो। तो उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे task manager समझ आ चुका होगा। नेक्स्ट आ रहा है taskbar settings. Taskbar के कुछ सेटिंग्स आप कर सकते हो, जो चीज़ें आपको दिखाने नहीं दिखाने, पिन अनपिन कर सकते हो। तो सबसे पहले ऊपर यहाँ पे search बार आ रहा होगा, तो search बार आपको चाहिए नहीं चाहिए, आप यहाँ से ये चेक लगा सकते हो, तो आपको search बार मिल रहा होगा। आपको search बार के अलग अलग सेटिंग्स मिल रहे हैं कि आपको search बार कैसे दिखाना है, छोटा दिखाना है, बड़ा दिखाना है, आइकन दिखाना है वगैरह। नेक्स्ट आ रहा है को पायलट। को पायलट यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम का एक एआई है, विंडो का एक एआई है, जैसे कि आपको व्हाट्सएप में एक एआई मिलता है जिससे आप क्वेश्चन कर सकते हो। सेम इसी तरह को पायलट विंडोज़ के इनसाइड एक एआई है। तो यहाँ पे कोने में आ रहा होगा, आप इस पर क्लिक करोगे, इससे जो भी क्वेश्चन करोगे ये उस क्वेश्चन का आंसर आपको इंटरनेट के बेस पे देता है। इंटरनेट नहीं होगा तो जाहिर बात है ये काम नहीं करेगा। आपको यहाँ पे को पायलट दिखाना नहीं दिखाना, आप ये चेक लगा सकते हो, हटा सकते हो। नेक्स्ट टास्क व्यू, कितने चीज़ें आपने ओपन किए, क्लिक करने पे आपको वो सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाए जाएंगे। तो आप सिंपल यहाँ पे इसे ऑन ऑफ कर सकते हो और इवन ऑल्ट टैब की प्रेस करोगे तो ऑल्ट टैब की के थ्रू भी ये सारी चीज़ें आपको दिखाए जाते हैं। और आपको ये चीज़ें चाहिए होंगे नहीं चाहिए होंगे, ये फीचर चाहिए taskbar के ऊपर नहीं चाहिए तो आप इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे वेजेस को अगर इनेबल करते हैं तो ये आपको न्यूज़ वगैरह बता रहा होता है, तो आज क्या क्या हुआ, कौन सी चीज़ें चल रहा है, तो आपको टोटल यहाँ पे न्यूज़ बताया जाता है। पर इसके लिए भी इंटरनेट की ज़रूरत होती है, इंटरनेट होगी तो ये चलेगा वरना नहीं। आपको अगर ये वेजेस नहीं चाहिए होंगे तो सिर्फ यहाँ पे इसे क्लोज़ कर लो, वेजेस यहाँ पे गायब हो जाएंगे। तो अगर आपके पास टच पैड है, आप अपने लैपटॉप के साथ टच पैड कनेक्ट कर चुके हैं, तो आप सिंपल ये ऑप्शन यहाँ से इनेबल करोगे तो आपको पेन का ऑप्शन नीचे बॉटम पे मिल जाएगा। क्लिक करने से आप अपने पेन को इनेबल कर सकते हो और उसके थ्रू काम कर सकते हो। फिलहाल मेरे पास ये नहीं है तो हम इसे डिसेबल कर रहे होंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे टच कीबोर्ड। तो टच कीबोर्ड यहाँ पे बॉटम में आ रहा होगा, आप क्लिक करने से यहाँ पे टच कीबोर्ड को इनेबल कर सकते हो और डिसेबल कर सकते हो। तो आप यहाँ पे क्लिक करके अपना टच कीबोर्ड के हवाले से ऑप्शन चूज कर सकते हो, जैसे नेवर पे क्लिक करने से ये गायब हो जाएगा। और नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है ऑलवेज, ऑलवेज पे क्लिक करने से ये टच कीबोर्ड आपको दिखा देगा।
और नेक्स्ट और लास्ट ऑप्शन यहाँ पे आ रहा होगा व्हेन नो कीबोर्ड अटैच, जब कोई फिजिकल कीबोर्ड अटैच ना हो तब टच कीबोर्ड दिखाया जाए तो आप ये ऑप्शन यहाँ से चूज कर सकते हो। फिलहाल हमने यहाँ पे ऑलवेज चूज किया है। बाकी आपने यहाँ पे देखा मेरा टच कीबोर्ड पूरा कस्टमाइज है, तो आप इसे भी कस्टमाइज कर सकते हो, अपने जो भी टच कीबोर्ड होंगे उसे कस्टमाइज कर सकते हो। कस्टमाइजेशन के लिए आप टच कीबोर्ड जैसे यहाँ से इनेबल करोगे, इनेबल करने के बाद नेक्स्ट आप यहाँ पे क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे आ रहा होगा, इसके थ्रू आप अनडॉक कर सकते हो, इसे बॉटम से हटा सकते हो, इसे अपने हिसाब से कहीं पे भी किसी भी लोकेशन पे रख सकते हो। तो क्लिक करूंगा ये यहाँ से हट जाएगा, आप अपने हिसाब से इसे कहीं पे भी रख सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा ये वापस अटैच हो जाएगा। तो इसका जो भी मेन्यू होगा आइकन का, तो आप इस पर क्लिक करने से आइकन्स वगैरह यहाँ से, अ, शेयर कर सकते हो या आइकन्स को एक्सेस कर सकते हो, जैसे इमोजीज वगैरह होता है, गिफ वगैरह होता है। तो इस ऑप्शन के थ्रू आप उन सभी चीज़ों को चेकआउट कर सकते हो और देख सकते हो और फिर किसी को भेज सकते हो। तो इस ऑप्शन के थ्रू आप इन्हें इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। फिलहाल हम यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कर रहे होंगे और कीबोर्ड लेआउट, तो आपको जिस टाइप का भी लेआउट चाहिए होगा आप यहाँ से उठा ले, तो आप ट्रेडिशनल लेआउट उठा सकते हो। इसमें ऑप्शंस देख लो कुछ ज़्यादा हो गए और आपको इवन सारी चीज़ें मिल रहे हैं और वॉइस के थ्रू जो भी यहाँ पे सर्चिंग होती है या टाइपिंग होती है वो भी मिल रहा है। क्लिक करके आपको जिस टाइप का भी कीबोर्ड चाहिए होगा आप आराम से यहाँ पे आके अपने हिसाब से कीबोर्ड चूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट आप वापस यहाँ पे क्लिक करके हैंड राइटिंग कीबोर्ड को भी इनेबल कर सकते हो, क्लिक कर लो और ये हैंड राइटिंग कीबोर्ड आपको दे देगा। इसके लिए आप कोई सॉफ्टवेयर ओपन कर लें, जैसे मुझे यहाँ पे नोटपैड ओपन करना है, मैं search करूंगा नोटपैड। तो मैंने यहाँ पे नोटपैड को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद कीबोर्ड को भी यहाँ पे इनेबल करते हैं। अब जो भी चीज़ें आप लिखने जा रहे हो तो वो डायरेक्ट आप यहाँ पे लिख सकते हो। यूँ समझ लो कि इस वक्त आपका जो कर्सर है वो पेन की तरह काम कर रहा है, तो आप पेन से जो भी चीज़ें लिखना चाहते हो वो लिख लो। जैसे मैं यहाँ पे अपना नाम लिख लेता हूँ, मैं यहाँ पे लिखूंगा नसीब, और जैसे नसीब लिखा ऊपर देख लो यहाँ पे इसने थोड़ा बहुत डिटेक्ट कर लिया कि ये क्या लिखना चाह रहा था। तो आपको ए बी सी लिखना है तो ए बी सी लिख लो, जो भी चीज़ें लिखने हैं आराम से आप लिख लो, ये डिटेक्ट कर लेगा और आपको इंसर्ट करके दे देगा जिस सॉफ्टवेयर में भी आप इसे इंसर्ट करना चाहते हो। ऊपर सजेशंस भी आ रहा है, तो ये सजेशन अगर नहीं आ रहा है तो इसके लिए सेटिंग्स होते हैं, वो सेटिंग्स इनेबल कर लो। फिलहाल मैं यहाँ पे क्लिक कर लूँगा वापस। क्लिक करने के बाद हैंड राइटिंग से हम स्विच हो जाएंगे कीबोर्ड की तरफ और डिफॉल्ट पे क्लिक करेंगे तो ये कीबोर्ड आ जाएगा। आप यहाँ पे वापस क्लिक कर ले, साइज एंड थीम, जो भी कलर्स वगैरह आपने यहाँ पे देख रहे हो वो सारे मैंने यहाँ से चेंज किए हैं, तो आप यहाँ पे क्लिक कर ले। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले इसका जो भी लेआउट है वो आप चेंज कर लो, जो भी थीम आपको चाहिए आप अपने हिसाब से यहाँ पे थीम चूज कर लो। मैंने यहाँ पे खुद का थीम यहाँ पे चूज किया है तो ये खुद का थीम हम यहाँ पे सिलेक्ट कर रहे होंगे। इसे यहाँ पे मैं थोड़ा सा अनडॉक करके साइड पे रख लेता हूँ या नीचे रख लेता हूँ। और नेक्स्ट यहाँ पे आ रहा है जो भी थीम आप यहाँ पे चूज कर रहे हो उसे एडिट कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे अपना जो थीम है वो एडिट किया हुआ है तो आप एडिट पे क्लिक कर ले। क्लिक करने के बाद बैकग्राउंड का कलर क्या रखना है तो यहाँ पे बैकग्राउंड का कलर आप चूज कर ले। फिलहाल हम यहाँ पे बैकग्राउंड का कलर वापस कर रहे होंगे, जैसे मैं यहाँ पे ब्लू कलर चूज कर लेता हूँ और यहाँ से अपने हिसाब से इसे कस्टमाइज कर लो। डन पे क्लिक करोगे, अब अप्लाई नहीं हुआ फिलहाल, क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे सेव नहीं किया है। सेव पे क्लिक करोगे तो बैकग्राउंड कलर यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। बाकी वापस आप यहाँ पे एडिट कर लो, नीचे आ जाओ, यहाँ पे एडिट का ऑप्शन मिल रहा होगा, जो भी थीम चूज करोगे उसे आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो और एडिट कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे आ रहा होगा बैकग्राउंड पिक्चर, तो आप बैकग्राउंड में पिक्चर इंसर्ट करना चाहते हो तो पिक्चर इंसर्ट कर सकते हो, रिमूव करना चाहते हो तो रिमूव कर सकते हो। तो मैं रिमूव पे क्लिक करूंगा, ये बैकग्राउंड का पिक्चर रिमूव हो जाएगा। चेंज पे क्लिक करना चाहते हो तो चेंज से या वापस आपके कंप्यूटर के इनसाइड आपको ले जाएगा और कहेगा कि चलो यहाँ से जो भी पिक्चर आपको चाहिए सिलेक्ट कर लो और यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन होगा चूज पिक्चर। जैसे चूज पिक्चर पे क्लिक करोगे जाहिर बात है वो पिक्चर बैकग्राउंड पे अप्लाई हो जाएगा। सेव पे क्लिक करना नहीं भूलना है। तो वापस आप इस पे क्लिक करोगे तो कीबोर्ड के बिहाइंड आपको यहाँ पे एक इमेज दिख रही होगी। तो यहाँ पे जो एक्सेंट कलर है या कीज का जो कलर है वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। यहाँ पे एक्सेंट का जो भी कलर है आप अपने हिसाब से एक्सेंट का कलर रख सकते हो। तो मैं डन पे क्लिक करूँगा। नेक्स्ट यहाँ पे टेक्स्ट का जो कलर है, टेक्स्ट कलर आप अपने हिसाब से जो भी रखना चाहते हो, जैसे मैं यहाँ पे व्हाइट कलर रख लेता हूँ, डन पे क्लिक करेंगे। और लास्ट यहाँ पे कीबोर्ड टच, आप इस पे क्लिक कर लो और कीबोर्ड का जो बैकग्राउंड कलर है वो चूज कर सकते हो। की का बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंसी है वो कम और ज़्यादा कर सकते हो और की टेक्स्ट का जो कलर है वो आप चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें मौजूद है। ओके पे क्लिक करोगे तो आपका कीबोर्ड यहाँ पे अलग ही स्ट्रक्चर ले रहा होगा जब आप देखोगे वापस। तो उम्मीद करता हूँ ये कीबोर्ड का स्ट्रक्चर आपको समझ आ चुका होगा। बाकी टच कीबोर्ड पे क्लिक कर लो, यहाँ पे भी सेटिंग मिल जाते हैं। टाइपिंग सेटिंग पे क्लिक कर लो, जो चीज़ें आपको चाहिए जैसे टाइप करने से एरर आ जाना चाहिए कि आपका यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है या ग्रामर मिस्टेक है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल रहा है। आप यहाँ से इसे इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। फिलहाल हम एक स्टेप वापस बाहर निकल रहे होंगे। नेक्स्ट यहाँ पे virtual touch पैड आ रहा है, तो आप अगर इसे इनेबल करोगे तो नीचे टच पैड आपको दिख रहा होगा। तो इससे कुछ खास तो होता नहीं है, पर आपको ये बता रहा होता है कि जो भी डिवाइस आप यूज़ कर रहे हो उसके इनसाइड virtual touch पैड मौजूद है, या तो जो टच पैड मौजूद है आपके लैपटॉप के इनसाइड वही आपको दिखाने का कोशिश कर रहा है। फिलहाल हम इसे डिसेबल करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है other system tray icons. तो ये जो आइकन्स आपको दिख रहे होंगे इसके सेटिंग्स आप यहाँ से कर सकते हो, जैसे हाइड आइकन मेन्यू ये मुझे नहीं चाहिए तो हम यहाँ पे क्लिक करके इसे डिसेबल कर सकते हैं और इनेबल कर सकते हैं। बाकी इसके इनसाइड आपको जो भी ऑप्शंस दिखते हैं इसे आप बाहर निकालना चाहते हो तो आप यहाँ से उन ऑप्शंस को ऑन कर लो, ऑफ कर लो, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये चीज़ें बाहर निकल के आ जाते हैं। तो taskbar का बिहेवियर क्या होना चाहिए तो आप यहाँ पे क्लिक कर ले। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है taskbar alignment. तो इस वक्त मेरा taskbar सेंटर है, आप इसे लेफ्ट चूज कर सकते हो, आप यहाँ पे सेंटर चूज कर सकते हो। बाकी जो भी यहाँ पे विंडो के ऑपरेटिंग सिस्टम आप यूज़ करते हो उसके इनसाइड आपको ऑप्शन मिल रहा होता है कि जो आपका taskbar है इसे आप राइट पे शिफ्ट कर सकते हो, टॉप पे शिफ्ट कर सकते हो, लेफ्ट पे शिफ्ट कर सकते हो। फिलहाल मैं विंडो 11 यूज़ कर रहा हूँ तो फीचर मुझे यहाँ पे नहीं दिए जा रहे। अगर आप चाह रहे हैं यहाँ पे आपका जो taskbar है वो ऑटोमेटिक हाइड हो जाए, जब मैं काम करूँ तो हाइड हो जाए, जब मेरे नीड होगी तब यहाँ पे इनेबल हो जाए taskbar, तो आप यहाँ पे ये चेक लगा ले तो ऑटोमेटिकली हाइड the taskbar. जब आप नीचे की तरफ कर्सर लेके जाओगे तो आपको यहाँ पे ये दिखा देगा आपका taskbar. बाकी यहाँ पे show badges, मैं यहाँ पे इसे इनेबल करूंगा वापस। को यहाँ पे क्रोम दिख रहा होगा, क्रोम के ऊपर छोटा सा आइकन वो आपको बता रहा है कि आप किस अकाउंट से लॉगिन हो। आपको दिखा, छोटा दिखाना है, बड़ा दिखाना है, तो देख लो वो यहाँ से चेंज हो रहा है और कंट्रोल कर सकते हो। और इसी तरह मल्टीपल अगर ऐप्स आप यूज़ कर रहे हो उनके दरमियान में आप फ्लैशिंग यूज़ करना चाहते हो तो ये ऑप्शन होगा आपके लिए। बाकी ये दूसरे स्क्रीन के ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि share any windows from my taskbar, यहाँ से किसी विंडो को शेयर करना दूसरे स्क्रीन के साथ, और किसी कॉर्नर से taskbar को शो करना desktop के ऊपर वगैरह। तो यहाँ पे ये चीज़ें भी आप यूज़ कर सकते हो, पर ये मल्टी स्क्रीन के लिए होता है। और combine taskbar buttons and hide labels का मतलब क्या होगा, फिलहाल यहाँ पे ऑलवेज है, अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे देख लो when taskbar is full, जब taskbar फुल होगा तब ये सारी चीज़ें कंबाइन हो जाएंगी और सिर्फ अपने आइकन दिखाएंगे। फिलहाल ये अपने नाम भी दिखाने की कोशिश कर रहा है और आइकन भी दिखाने की कोशिश हो रही है। यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है नेवर। नेवर का मतलब वो कभी भी कंबाइन नहीं होना, इसी तरह रहना है, taskbar बढ़ जाता है। तो यहाँ पे आगे ऑप्शन आपके पास स्क्रॉल का होगा, उसके थ्रू स्क्रॉलिंग कर सकते हो, आगे पीछे जा सकते हो, पर ये कभी भी कंबाइन नहीं होंगे। हम यहाँ पे अगर ऑलवेज पे क्लिक करेंगे तो ये बेस्ट रहता है, हम taskbar के ऊपर मल्टीपल सॉफ्टवेयर ओपन करके उन्हें यहाँ पे देख सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे किसी सॉफ्टवेयर को ओपन करते हो, जैसे मैं यहाँ पे वर्ड को ओपन कर रहा हूँ तो एम एस वर्ड मैंने एक दफ़ा यहाँ पे ओपन कर लिया, एम एस वर्ड यहाँ पे आ चुका होगा। अब यहाँ पे कंट्रोल एन करके मैं एम एस वर्ड का एक और विंडो ओपन करता हूँ, कंट्रोल एन करके एक और विंडो ओपन करता हूँ, तो इस वक्त तीन विंडो एम एस वर्ड के या सिंगल सॉफ्टवेयर के हो चुके हैं। नीचे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे एम एस वर्ड के जो तीन विंडो मैंने ओपन किए वो सारे कंबाइन पड़े। तो आप यहाँ पे पॉइंटर लेके जाओगे तभी आपको तीन विंडो दिखाए जाएंगे। अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और when taskbar is full तो यहाँ पे ये विंडो अलग हो जाएंगे। अब यहाँ पे देख लो इसके विंडोज़ यहाँ पे इस वक्त भी कंबाइन है क्योंकि taskbar फुल है, ये यहाँ पे इसे कंबाइन करने की कोशिश कर रहा। अगर हम नेवर पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे अपने जो टास्क है वो अलग कर लेगा और आपको तीन डॉट्स मिलेंगे। इसके इनसाइड आपको बताया जा रहा है कि ये मजीद तीन विंडोज़ इस taskbar के मौजूद है। तो ये थे सेटिंग्स सारे आपके taskbar के। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे taskbar का जो लेक्चर है वो समझ आ चुका होगा और पसंद आ चुका होगा। तो यहाँ पे जो कर्सर का कलर है ये चेंज करना या इसका साइज छोटा बड़ा करना या पर्सनलाइज के इनसाइड हमने पढ़ लिया। तो राइट क्लिक के इनसाइड यहाँ पे जितने भी चीज़ें थे वो सारे ऑलमोस्ट हम कवर कर चुके हैं लास्ट लेक्चर में। यहाँ पे जो taskbar का कलर वगैरह है ये भी हम पढ़ चुके हैं वही राइट क्लिक के इनसाइड। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ रहे होंगे फोल्डर, फोल्डर क्या होता है, फोल्डर का काम क्या है, इसमें डेटा कैसे मैनेज होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में फिर।